This is me Sanjeet और आज हम लोग इस वीडियो में बात करेंगे एम आई का Mi box 4k। वो क्या है वो क्या नहीं बाद में बोलेंगे। पहले उसका मैं आपको दिखा देता हूँ उसका डब्बा कैसा आता है। वो कुछ इस तरह आता है उसका बॉक्स, हम्म, शायद वहाँ पर आप नहीं देख पाएंगे, यहाँ पर आप देख पाएंगे। यस सोखिम। तो ये क्या है मैं आपको बता दूँ इन ब्रीफ। जैसे कि अभी के ज़माने में जितना भी अभी नए एल सी डी टी वीज आ रहा है वो सब एंड्रॉयड को सपोर्ट करता है, यानी कि जो टीवी वो एंड्रॉयड सपोर्टेड है प्लस क्रोमाकास्ट सपोर्टेड है। बट जो पुराना एल सी डी है जो मतलब पहले ही ख़रीद लिए कोई कुछ लोग, तो वो अब क्या करेंगे। जैसे कि अभी ओ टी टी प्लेटफॉर्म में काफ़ी, जैसे लॉकडाउन के कारण ओ टी टी प्लेटफॉर्म अभी काफ़ी चल रहा है क्योंकि सिनेमा हॉल नहीं जा पा रहा है, बट और जो अपना डी टू एच है वो सब में अच्छा फिल्म्स आता नहीं है, अभी हर कोई O T T platform prefers करता है। तो जो एंड जो पुराना टीवी है उसमें तो ओ टी टी प्लेटफॉर्म चलेगा नहीं, ना हॉटस्टार चलेगा, ना कुछ चलेगा, ना यूट्यूब चलेगा। तो उसके लिए एक बेस्ट सोल्यूशन है मेरे ख्याल से, मेरे ख्याल से नहीं सबके ख्याल से ये एक बेस्ट सोल्यूशन है जो कि है mi box 4k। और ये क्या करता है, ये कोई सा भी नॉर्मल टीवी जिसमें यूएसबी कनेक्टर हो, जिसमें यूएसबी केबल डाल सके, वो एंड्रॉयड बन जाएगा। कोई सा भी टीवी, चाहे नाइनटीन नाइन्टीज़ का हो या 2019 का हो, उसमें यूएसबी कनेक्टर होना चाहिए, एस डी, I am sorry, उसमें एच डी एम आई कनेक्टर होना चाहिए, बस H D M I, I am sorry for that, वो यूएसबी नहीं हो, एच डी एम आई होना चाहिए, बस बन जाएगा वो andriod tv, जिसके मदद से आप जितना भी एप्लीकेशंस है आप एंड्रॉयड फ़ोन में चला सकते हो, वो टीवी में भी चलेगा। जैसे कि जैसे कि अब क्या है बताऊँ, हर, हर कोई मतलब सबके पास अभी एंड्रॉयड फ़ोन होते हैं, तो तुम सभी को, आप सभी को पता ही है कौन सा ऐप चल सकता है कौन सा ऐप नहीं। और तो मैं इन ब्रीफ बता दूं इसका फंक्शंस क्या है, इसका मेन मुद्दा क्या है। इसमें क्रोमकास्ट बिल्ड इन मिलता है, मतलब आप जो स्क्रीन से मिररिंग करेंगे टीवी में, ये बिल्ड इन है। इसमें कुछ कुछ, कुछ कुछ डिवाइस में, मतलब कुछ कुछ ऐसे टाइप का डिवाइस में आपको क्रोमकास्ट नहीं मिलता है, इसमें आपको मिल रहा है, जैसे कि अमेजॉन फायर स्टिक उसमें भी मिल रहा है, और बहुत कुछ है ऐसा। और मैं आपको अगर प्रीफर करूँगा तो mi box 4k करूँगा, क्योंकि आगे बताता हूँ वीडियो में। और साथ में साथ आपको इसमें गूगल असिस्टेंट का सपोर्ट भी मिलता है, यानी कि आप हाँ, वॉइस कमांड से आप कुछ कमांड दे सकते हैं, प्लस 4K अल्ट्रा एच डी रेजोल्यूशन मिलता है। लेकिन ये मत सोचो कि इसमें 4K है यानी कि हम 4K में देख पाएंगे, आपका टीवी भी 4K सपोर्टेड होना चाहिए, राइट। और फिर चले आपको मैं इसको unboxing करता हूँ और फिर बताता हूँ। डब्बा कुछ है नहीं, आंग फांग कुछ भी नहीं है। तो बढ़ते अगले वीडियो में, आ, मतलब आगे वीडियो में, तो ओके जुड़े रहो भाई साहब।
सो ओके, अब थोड़ा वॉइस क्वालिटी में डिफरेंस आई होगी क्योंकि मैंने थोड़ा सा डिवाइस चेंज कर दिया। तो ये रहा ऊपर से देखने में आपको ऐसा दिखेगा। और फिर मैं अगर आपको पास से दिखाऊं तो कुछ इस तरह आपको मिलेगा। इसका क्वालिटी काफ़ी अच्छा है, मैंने देख लिया आपको। मैट, इसे ग्लॉसी ब्लैक नहीं है, ये मैट ब्लैक है। ऊपर से आपको ऐसा देखने को मिलेगा। इसका लोगो जो है वो ब्लेंडेड है, यानी कि इसमें उतना शाइनिंग नहीं मिलेगा लोगो में। और साइड में यहाँ पर पावर का वो सॉकेट्स मैं दिखा देता हूँ। और H D M I, U S B and the power, power pin and one for the headphone. हाँ, तो और कुछ नहीं है साइड में। और पीछे में ब्रांडिंग और इसमें थोड़ा ये Q R code, I don't know what's that, serial number number ऊपर से ऐसा। और ये रहा उसका रिमोट, ये बहुत स्लिम एंड स्टाइलिश है। इसमें बैटरी आपको ये bluetooth फंक्शन वाला है और यहाँ पर छोटा वाला रिमोट का बैटरी लग जाता है इसमें, मैं बाद में दिखा दूंगा वो भी। बटन इसका काफ़ी अच्छा क्वालिटी का है और इसमें individual Netflix and Prime video, Prime video का बटन मिलता है। अगर मैं बैटरी का कंपाउंड, कंपोनेंट खोल के दिखाऊं, मतलब आपको इसका जो वो खोल के दिखाऊं तो कुछ इस तरह आपको अंदर है। और इसका बटन काफ़ी अच्छा है, मैं बार बार बोल दिया हूँ। और
सो, ओके, तो वीडियो हो गए ख़त्म। मुझे पता नहीं आप लोगों को कैसा लगा वीडियो, और अच्छा लगा हो तो ज़रूर से लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और प्लीज़ और प्लीज़ मुझे Instagram में फॉलो कीजिए। और अगर आपको इसको ख़रीदना है तो इसका इसका बेस्ट बाइंग लिंक नीचे एफिलिएटेड लिंक है, आप खरीद सकते हैं। अमेज़न का एफिलिएटेड लिंक है, उसमें थोड़ा बहुत मेरे को हेल्प हो जाएगा अगर आप ख़रीदते हैं इसको मेरा दिए हुए लिंक से। तो okay, that's it for the video. Hope you hope see you again in the next video.